अस्सलाम वालेकुम, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम अपनी हर वीडियो में आपको अपनी ग़िज़ा को समझकर खाने की तलकीन करते हैं।
अगर हम अपनी ग़िज़ा को समझकर खाएंगे तो हम बहुत सी बीमारियों से
महफूज रह सकेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल sheeny's corner को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। आज की वीडियो में आप जानेंगे कि
Prostate cancer, urine problem, sugar, B P में कद्दू के बीज किस किस तरह हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं और हम किन किन तरीक़ों से उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। कद्दू के बीज एक ग़िज़ाइयत से भरपूर और लजीज नाश्ता हैं जो सेहत के लिए बहुत से फ़वाइद पेश कर सकते हैं। कद्दू के बीजों के कुछ फ़वाइद ये हैं। वो खून में शक्कर के तवाज़ुन को सहारा दे सकते हैं। एक तहक़ीक़ से पता चला है कि अलसी के साथ कद्दू के बीज ज़ियाबीतस की पेचीदगियों जैसे हाई कोलेस्टेरोल और ब्लड शुगर की सतह को रोकने में मदद कर सकते हैं। वो कैंसर के ख़तरे को कम कर सकते हैं। कद्दू के बीजों में पॉलीफेनोल और दीगर मरकबात होते हैं जो प्रोस्टेट और छाती के कैंसर से बचा सकते हैं। वो प्रोस्टेट की सेहत को बेहतर बना सकते हैं। कद्दू के बीज सोमी प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया, बढ़ा हुआ प्रोस्टेट और पेशाब की नाली के निचले हिस्से के मसाइल की अलामत को कम करने में मदद कर सकते हैं। वो दिल की सेहत को सहारा दे सकते हैं। कद्दू के बीजों में fiber और मैग्नीशियम ज़्यादा होता है जो आपके दिल और ब्लड प्रेशर के लिए अच्छा है। वो ज़ियाबीतस के ख़तरे को कम कर सकते हैं। कद्दू के बीजों में हाइपोग्लाइसीमिक खसूसियात हैं जो आपको ब्लड शुगर की मुनासिब सतह को बरकरार रखने में मदद करती हैं। वो आपके मुदाफ़ती निज़ाम को बढ़ा सकते हैं। कद्दू के बीज ज़िंक, फास्फोरस, पोटाशियम और सेलेनियम से भरपूर होते हैं जो आपके मुदाफ़ती काम और सोजिश को कम करने के लिए ज़रूरी हैं। हम किन किन तरीक़ों से उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। कद्दू के बीज खाने के बहुत से तरीक़े हैं, आपकी तरजीह और जायका पर मुनहसिर है। आप इन्हें तंदूर में कुछ नमक और मसालों के साथ भून सकते हैं और एक क्रंची नाश्ते के तौर पर उनसे लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। ये कद्दू के बीज खाने का सबसे आम और आसान तरीक़ा है। आप मुख्तलिफ़ मसालों के साथ भी तजुर्बा कर सकते हैं जैसे सालन, लाल मिर्च, दालचीनी या जायफल। कुछ इजाफी ग़िज़ाइयत और साख्त के लिए आप इन्हें अपने ग्रेनोला, दली या रोटी में शामिल कर सकते हैं। कद्दू के बीजों में fiber, मैग्नीशियम और ज़िंक ज़्यादा होता है जो आपकी सेहत के लिए अच्छा है। आप इन्हें अपनी तरकीबों में गिरीदार मेवे या सूरजमुखी के बीजों के मुतबादिल के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कद्दू के बीज, खुश्क मेवा जात, जई, शहद और मूंगफली के मक्खन से एनर्जी बार या स्नैक बॉल्स बना सकते हैं।
आप इन्हें अपने पसंदीदा अज्जा जैसे चॉकलेट चिप्स, कोकोनट फ्लेक्स या वनीला एक्सट्रैक्ट के साथ भी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बना सकते हैं। आप इन्हें अपने सलाद, सूप या कैसरोल में कुछ करेंच और जायका के लिए टॉस कर सकते हैं। कद्दू के बीज क्रीमी या पत्तों वाले पकवानों में एक अच्छा तजाद शामिल कर सकते हैं और कुछ प्रोटीन और सेहतमंद चिकनाई भी फराहम कर सकते हैं। मज़ीद लजीज जायका के लिए आप इन्हें कुछ लहसुन, लीमू या जड़ी बूटियों के साथ भी टोस्ट कर सकते हैं। आप इन्हें पानी, नमक और लीमू के रस के साथ मिलाकर अपने सलाद या प्यालों के लिए क्रीमी कद्दू के बीजों की ड्रेसिंग बना सकते हैं। ये मायनोज या दही पर मबनी ड्रेसिंग का सब्ज़ी खोर और दूध से पाक मुतबादिल है और उसमें गिरीदार मेवे का जायका होता है। मज़ीद ताजगी के लिए आप कुछ लहसुन, लाल मिर्च या अजमूदा भी शामिल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये तजावीज़ मुफीद और मज़ेदार लगेंगी।
हम उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी।
कि आपको आज की ये
कमेंट में अपनी राय का इजहार करें और हमें बताएं
कि आप किस किस टॉपिक पे वीडियो।
देखना चाहते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।